ओम शान्ती ग्यारा आठ दो हजार बीस की साकार मुरली मीठे बच्चे तुम्हारी एम उबजेक्ट है वंडर्फुल रंग बिरंगी दुनिया स्वर्ग का मालिक बनना तो सदा इसी खुशी में हर्शित रहो मुर्जाया हुआ नहीं प्रश्ण तकदीरवान बच्चों को कौन सा उमंग सदा बना रहेगा उत्तर हमें बेहत का बाप नई दुनिया का प्रिंस प्रिंसिज बनाने के लिए पढ़ा रहे हैं तुम इसी उमंग से सब को समझा सकते हो कि इस लड़ाई में स्वर्ग समाया हुआ है इस लड़ाई के बाद स्वर्ग के द्वार खुलने हैं इसी खुशी में रहना है और खुशी खुशी से दूसरों को भी समझाना है गीत दुनिया रंग रंगीली बाबा ओम शान्ती धार्णा के लिए मुख्यसार पहला ग्यान रतनों के सागर से जो अविनाशी ग्यान रतन प्राप्त हो रहे हैं उनकी वैल्यू रखनी है विचार सागर मंथन कर स्वयम में ग्यान रतन धारन करने है मुख्य से सदैव रतन निकालने है दूसरा याद की यात्रा में रहकर वानी को जोहरदार बनाना है याद से ही आत्मा कंचन बनेगी इसलिए याद करने का अकल सीखना है वर्दान पुरानी देह और दुनिया को भूलने वाले बाप दादा के दिल तक्त नशीन भव संगम युगी स्रेश्ट आत्माओं का इस्थान है ही बाप दादा का दिल तक्त ऐसा तक्त सारे कल्प में नहीं मिल सकता विश्व के राज्जी का वर स्टेट के राज्जी का तक्त तो मिलता रहेगा लेकिन यह तक्त नहीं मिलेगा यह इतना विशाल तक्त है जो चलो फिरो खाओ सो लेकिन सदा तक्त नशीन रह सकते हो जो बच्चे सदा बाप दादा के दिल तक तनशीन रहते हैं वे इस पुरानी देह वा देह की दुनिया से विस्मिरत रहते हैं इसे देखते हुए भी नहीं देखते स्लोगन हद के नाम, मान, शान के पीछे दौड लगाना अर्थात परचाई के पीछे पढ़ना ओम शान्ती